दिवाली पर मिठाई की खरीदारी कर रहे हैं तो जरा संभल कर, क्योंकि पंचकूला में एक ऐसा मामला सामने आया है जिसने मिठाई खरीदने वाले ग्राहकों के होश उड़ा दिए हैं। पंचकूला के सेक्टर आठ स्थित नामी स्वीट्स शॉप से खरीदी गई मिठाई में कीड़े निकले हैं। पंचकूला के सेक्टर आठ स्थित गोपाल स्वीट्स से खरीदी गई मिठाई के डिब्बे में से कीड़े निकलने पर ग्राहक ने ऐतराज जताया। इस मामले पर ग्राहक ने क्या जानकारी दी, सुनिए।
सर अ, क्या नाम क्या आपका?
मेरा नाम लालचंद है जी।
अ, लालचंद जी, अ, क्या शिकायत है? आपने बताया कि मिठाई लेके गए थे, उसमें कुछ।
कल हम चौबीस तारीख को जी गोपाल स्वीट से मिठाई लेके गए थे, जिसमें काजू भी थे, बादाम थे, चॉकलेट थी जिसके ऊपर पेपर लगा होता है, लड्डू थे और हर चीज़ में कीड़े हैं इनकी मिठाई में। कम से कम दो हज़ार रुपया का डब्बा है। किसी को दीपावली आप जैसे मित्र को, किसी रिश्तेदार को देने के लिए लेके गए थे तो वहाँ दे भी दिए, बेइज्जती भी हुई और वहाँ से फ़ोन आए कि जी आप मिठाई दे के आए हो, कीड़े देने आए हो।
नीचे कर। तो कितने डब्बे लेके गए थे आप?
एक ही डब्बा लेके गए थे कल जी।
तो, तो सभी मिठाइयों में कीड़े हैं जो भी।
जितनी है सब में कीड़े हैं जी।
अभी आप यहाँ वापस आए हो तो क्या किसी को शिकायत दी है आपने हेल्थ डिपार्टमेंट?
हेल्थ डिपार्टमेंट को दिए जी, आ रहे हैं हेल्थ वाले भी चेक करने आ रहे हैं, सैंपल भराएंगे।
तो अ, लोगों ने खाई भी थी ये मिठाई?
हाँ खाई है जी, बच्चों ने तो खाई ली, जिनके घर दे के गए वो तो खाई होगी ना, खाने पे ही पता चला है उनको।
जी जी जी। उन्होंने बताया भी इसमें कीड़े हैं।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी,
ठीक है, तो यहाँ जो गोपाल स्वीट्स के हैं, अ, कौन मिले आपसे? अ,
मैनेजर मिले हैं जी, और इनके कोई अंदर बैठे होंगे, मालिक होंगे, तो बार बार कह रहे हैं अंदर चल के बात कर लो। जब अंदर चल गए इसमें बात करने वाली क्या बात है।
तो कहाँ की क्या दुकान का क्या नाम है, कौन से सेक्टर में है?
सेक्टर आठ में जी गोपाल स्वीट के नाम से हैं, पंचकूला।
जी। तो लिखित शिकायत भी देंगे आप?
हाँ जी बिल्कुल देंगे, जहाँ तक लड़ाई लड़ी जाएंगे वहाँ तक लेके जाएंगे इनको, चाहे हाई कोर्ट तक जाना पड़े।
पंचकूला निवासी लालचंद ने सेक्टर आठ गोपाल स्वीट्स से मिठाई खरीदी थी। लालचंद ने बताया कि चौबीस अक्टूबर को उन्होंने गोपाल स्वीट्स से काजू, बादाम और चॉकलेट का एक डिब्बा खरीदा था। इसकी कीमत दो हज़ार रुपये थी। ये मिठाई का डिब्बा उन्होंने अपने किसी रिश्तेदार को भिजवाया था। लालचंद ने आरोप लगाया कि जब उनके रिश्तेदारों ने मिठाई खाई तो उसमें से कीड़े निकल आए। उन्होंने कहा कि इतनी महंगी मिठाई खरीदने के बाद उन्हें अपनी बेइज्जती महसूस हो रही है, क्योंकि जिन रिश्तेदारों को मिठाई भेजी गई थी उन्होंने ताना मारते हुए कहा कि हमें मिठाई भेजी है या कीड़े खाने के लिए भेज दिए हैं। इसके बाद लालचंद गोपाल स्वीट्स पर पहुंचे और दुकान के मैनेजर को शिकायत दी। वहीं उन्होंने हेल्थ डिपार्टमेंट को भी मामले की शिकायत दी है। लालचंद ने कहा कि हम गोपाल स्वीट्स के खिलाफ पूरी लड़ाई लड़ेंगे, अगर नौबत पड़ी तो अदालत का दरवाजा भी खटखटाएंगे। लालचंद का कहना है कि गोपाल स्वीट्स की तरफ से लोगों के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। उन्होंने मामले को लेकर हेल्थ विभाग के डॉक्टर सुभाष को सूचित कर दिया। Video desk Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।